न्यूज क्लिक की स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। इस लिंक पर क्लिक कीजिए, ज्वाइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबरशिप को ग्रहण कीजिए। आपके सामने तीन विकल्प हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं newschakra. मैं abhisar sharma और एक बार फिर मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि इस मुश्किल वक्त में आप न्यूज क्लिक का साथ दे रहे हैं हमारी सदस्यता ग्रहण करके। और आज जो मुद्दा मैं आपके सामने लेकर आया हूं दोस्तों, इसका सीधा ताल्लुक इस देश के आम जनमानस के साथ है। एक छोटा सा सवाल है मेरा मोदी सरकार से। एक बात बताइए, आपने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि कोरोना से मारे गए लोगों के रिश्तेदारों को हमारे पास चार लाख रुपए नहीं है देने को। क्यों? क्योंकि आपका कहना है कि देश के खजाने पर इसका बहुत जबरदस्त भार पड़ेगा। मगर मैं कुछ और पूछना चाहता हूं। विज्ञापनों के लिए मोदी सरकार और भाजपा शासित तमाम प्रदेश करोड़ों रुपए खर्च सकते हैं, हर राज्य में जहां जहां इनकी सरकारें हैं, मगर देश की जनता की जो असली जरूरतें हैं उनको आप चार लाख रुपए नहीं दे सकते। मैं आपको बताता हूं क्यों। आपके स्क्रीन पर दोस्तों ये देखिए, ये जो बैनर है ना इस वक्त देख रहे हैं, ये बैनर इस वक्त उत्तर प्रदेश के हर गली कूचे में आपको लगा हुआ दिखाई देगा। उत्तर प्रदेश के हर सूबे, हर जिले में बड़े पैमाने पर यह बैनर दिखाई दे रहा है, जहां yogi adityanath की तस्वीर है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद दिया जा रहा है कोरोना की वैक्सीन के लिए। अब देखिए, यही बोर्ड लगा हुआ है कहां पर? यह बोर्ड लगा हुआ है कर्नाटक पर। और यहां पर भी आप देख सकते हैं येदियुरप्पा की तस्वीर है जो कि मुख्यमंत्री हैं कर्नाटक के और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की। आप अंदाजा लगा सकते हैं दोस्तों कि हर जिले में, हर जगह पर यह बोर्ड, ये बैनर लगाने में सरकार के कितने पैसे खर्च हुए होंगे, करोड़ों की तादाद में। और दोस्तों आप जानते हैं उत्तर प्रदेश कितना बड़ा राज्य है। अगर हर जिले, हर शहर, हर जिसे कहते हैं छोटे-छोटे गली कूचों में ये बोर्ड्स लगेंगे तो आपको अंदाजा है कितने करोड़ों खर्च हुए होंगे। और फिर ये सरकार कहती है कि आम जनता को चार लाख रुपए देने के लिए इनके पास पैसे नहीं है। और ये बात जानते हैं इन्होंने कहां कही है? ये बात इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में कही है। शर्मनाक रवैया दोस्तों सरकार का। आपकी स्क्रीन पर खबर का शीर्षक देखिए, आपकी स्क्रीन पर covid नाइनटीन कोरोना से हुई मौत पर नहीं दे सकते चार लाख का मुआवजा, सुप्रीम कोर्ट से केंद्र सरकार ने कहा। मैं सवाल पूछना चाहता हूं मोदी सरकार से कि सुप्रीम कोर्ट से आपने यह तो कह दिया कि मेरे पास पैसे नहीं है, मगर क्या आपने सुप्रीम कोर्ट को यह भी बताया कि किस तरह से मैं इस तरह के बैनर्स लगा रहा हूं जो मैं कर्नाटक में भी देख रहा हूं, उत्तर प्रदेश के गली कूचों में देख रहा हूं? और बात यहां नहीं रुकती है। यह देखिए दोस्तों, एक अखबार पर पूरे पन्ने का ऐड, और यहां पर वाहवाही की जा रही है मोदी सरकार की वैक्सीनेशन को लेकर, टीके को लेकर।
मैं फिर आपसे सवाल पूछता हूं, बताइए ना, ये जो अखबारों में आपने विज्ञापन दिए हैं, क्या अखबारों ने मुफ्त में से छाप दिया है? हर अखबार की जेब में कितना पैसा गया होगा, आपको अंदाजा है इस बात का? बोलिए। और इसके अलावा जो आप झूठा प्रचार छाप रहे हैं उसका अंदाजा है आपको? मैं आपको बताता हूं दोस्तों, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सामने किस तरह का शर्मनाक बयान दिया आपकी स्क्रीन पर। केंद्र सरकार की ओर से सुप्रीम कोर्ट को बताया गया है कि हर कोरोना संक्रमित मरीज की मौत पर मुआवजा देना राज्यों के वित्तीय सामर्थ्य से बाहर है, इससे सरकारी खजाना खाली हो जाएगा। आगे ये क्या कहते हैं आपकी स्क्रीन पर, कोरोना संक्रमण से जान गंवाने वालों के परिजनों को मुआवजा कॉम्पनसेशन देने को लेकर सुप्रीम कोर्ट में दायर याचिका पर केंद्र सरकार की ओर से हलफनामा दिया गया है। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को बताया है कि कोरोना से जान गंवाने वाले लोगों को, उनके परिजनों को चार लाख रुपए का मुआवजा नहीं दिया जा सकता। उन्होंने कहा कि आपदा कानून के तहत अनिवार्य मुआवजा केवल प्राकृतिक आपदाओं जैसे भूकंप, बाढ़ आदि पर ही लागू होता है। सरकार की ओर से कहा गया है कि अगर एक बीमारी से होने वाली मौत पर अनुग्रह राशि दी जाए तो दूसरों पर नहीं दी तो यह गलत होगा। क्या कह रहे हैं लोग कि अगर हमने कोरोना में ये पैसे दे दिए तो फिर दूसरी बीमारी में भी देना पड़ेगा। मगर मोदी सरकार को पता होना चाहिए कि आज की तारीख में कोरोना ने अगर इतना विकराल रूप देखा है तो यह सरकार की गलती की वजह से। आपको मैं कुछ प्रमाण देना चाहता हूं और मेरे इस प्रमाण को आप झूठा साबित करने की हिम्मत रखें तो झूठा साबित करें। सबसे पहली बात, आपने कोरोना को महारी, महामारी घोषित कर दिया था मार्च 2020, मगर मार्च के बाद अक्टूबर 2020 में आपने ऑक्सीजन के टेंडर्स जारी किए। और कितने ऑक्सीजन के टेंडर्स? एक सौ बासठ। और फिर अगले साल अप्रैल तक, अक्टूबर में आपने जारी किया, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, कितने महीने हुए? सात महीने। सात महीने में उन एक सौ बासठ में से सिर्फ बत्तीस ऑक्सीजन प्लांट्स तैयार हुए। यह बतलाता है कि ऑक्सीजन को लेकर यह सरकार कितनी गंभीर थी। इसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का यह बयान देखिए जो आपकी स्क्रीन पर है। इसमें प्रधानमंत्री यह कह रहे हैं कि हमने कोरोना के खिलाफ जंग जीत ली बगैर वैक्सीन्स के। यह बयान दिया था ना प्रधानमंत्री ने। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आपने तो कोरोना को गंभीरता से लिया नहीं। इसके अलावा जो आपने कोरोना टास्क फोर्स का गठन किया था, जनवरी से लेकर अप्रैल तक कोई बैठक ही नहीं हुई, उसकी बैठक ही नहीं हुई। और प्रधानमंत्री ने पूरी दुनिया के सामने जनवरी के महीने में यह घोषणा कर दी थी कि हमने कोरोना पर जीत हासिल कर ली है।
और उसके बाद अप्रैल में जो विकराल रूप हमने देखा कोरोना से मौतों का, वो तो हम सब जानते हैं। हर घर या हर घर से जुड़े लोगों की मौत हुई कोरोना की वजह से। दोष किसका है मुझे बताइए? सरकार ने तो आंखें मूंद ली थी ना, और आज आप सुप्रीम कोर्ट को यह कह रहे हो कि हम चार लाख रुपए मुआवजा नहीं दे सकते। आप अब भी वो गलती फिर से दोहरा रहे हो। और अब मैं आपको बताता हूं दोस्तों, इनकी पोल कोई और नहीं बल्कि इनके अपने मुख्यमंत्री कर रहे हैं। आपकी स्क्रीन पर एक खबर देखिए, यह है उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री TRIVENDRA SINGH RAWAT. यह खबर देखिए, Always feared Kumbh could act as a super spreader, my worst fears have come true, says former Uttarakhand CM Trivendra Rawat. जैसे कि आप जानते हैं, इस शख्स TRIVENDRA SINGH RAWAT को हटाकर इस शख्स तीरथ सिंह रावत को मुख्यमंत्री बना दिया गया। जब TRIVENDRA SINGH RAWAT मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने कुंभ के अंदर कोरोना को लेकर बहुत सख्त नियम बनाए थे, मगर यह शख्स तीरथ सिंह रावत जब मुख्यमंत्री बनता है तो वो तमाम जो सख्त नियम थे उसे हटा दिया जाता है। यही नहीं, एक खबर यह भी आती है कि कुंभ के अंदर या उत्तराखंड के अंदर कोरोना की टेस्टिंग को लेकर एक बहुत बड़ा घपला होता है। और मौजूदा मुख्यमंत्री ने कहा, तीरथ सिंह रावत ने कहा कि यह तो मेरे कार्यकाल से पहले हुआ है। अब आपके कार्यकाल से पहले भी तो bjp की सरकार चल रही थी ना, यानी कि अगर घपला हुआ तो किसके राज में हुआ? यह घपला हुआ bjp के राज में, जवाबदेही bjp की हुई। हालांकि TRIVENDRA SINGH RAWAT ने अपने बयान में साफ तौर पर कहा है कि मेरे राज में यह घपला नहीं हुआ है, क्योंकि जो तमाम टेंडर्स जारी किए गए थे वो तब जारी किए गए थे जब मैं मुख्यमंत्री नहीं था, जब तीरथ सिंह रावत मुख्यमंत्री बन गए थे। कुंभ सुपर स्प्रेडर था, कुंभ की वजह से बड़े पैमाने पर दे, देश भर में कोरोना की महामारी फैली है। मैं नहीं कह रहा हूं, ये पंडित abhisar sharma नहीं कह रहे हैं, ये TRIVENDRA SINGH RAWAT कह रहे हैं, उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री। बताइए ना, आप चाहते तो अगले साल कुंभ का आयोजन कर सकते थे, क्योंकि जहां तक मैं जानता हूं इसका आयोजन अगले साल की इनकी तारीख थी, तो फिर एक साल पहले क्यों किया गया? अब एक और खबर मैं आपको दिखाता हूं दोस्तों, यह है mukesh ambani के न्यूज चैनल की खबर। mukesh ambani का यह न्यूज चैनल कह रहा है कि रायबरेली के अंदर सबसे ज्यादा कम वैक्सीनेशंस लगाए जा रहे हैं और यहां पर हमला सीधे तौर पर सोनिया गांधी पर किया गया है। आज मैं पूछना चाहता हूं इस न्यूज चैनल से और उन तमाम प्रचार तंत्र के दो-दो रुपए के जो टट्टू होते हैं उनसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। कोरोना की वैक्सीन लगाना किसकी जिम्मेदारी है? स्थानीय प्रशासन की है, केंद्र से लेकर राज्य सरकार की है? यहां पर, अ, जो एमपी है उसकी जिम्मेदारी कहां से आ गई?
इन न्यूज चैनल्स को सवाल तो यह पूछना चाहिए था राज्य सरकार से कि अगर आप लोग रायबरेली को जानबूझ के नजरअंदाज कर रहे हो क्योंकि यहां पर सोनिया गांधी सांसद हैं, तो यह तो बहुत बड़ा गुनाह है। इसके चलते योगी सरकार पर सवाल किए जाने चाहिए थे। यह एक बहुत बड़ा अपराध है योगी सरकार का ही नहीं बल्कि केंद्र सरकार का भी, कि आप रायबरेली को इसलिए नजरअंदाज कर रहे हैं क्योंकि वहां से सांसद सोनिया गांधी हैं। और दोस्तों, इस तरह की हरकत इन्होंने पहली बार नहीं की है। दिल्ली के अंदर जब कोरोना महामारी उग्र रूप अख्तियार किए हुई थी, उस दौरान आपको याद है दिल्ली हाईकोर्ट ने फैसला दिया था कि जल्द से जल्द दिल्ली के अस्पतालों में ऑक्सीजन पहुंचाइए। यह किसी और का नहीं, हाईकोर्ट का फैसला था। और उसके बाद केंद्र सरकार को ऑक्सीजन पहुंचानी पड़ी। जो काम दिल्ली हाईकोर्ट के आदेश के पहले हो सकता था, उसके लिए कोर्ट को क्यों दखल देना पड़ा, बताइए ना। इसका मतलब यह हुआ कि केंद्र सरकार कम से कम हाईकोर्ट के इस आदेश की माने और उसके लॉजिक को अगर मैं देखूं तो केंद्र सरकार ने पहले दिल्ली सरकार को या दिल्ली को ऑक्सीजन नहीं दिया और हाईकोर्ट की लताड़ के बाद ऑक्सीजन दिया। क्यों? क्योंकि दिल्ली के अंदर किसकी सरकार है? इस शख्स अरविंद केजरीवाल की सरकार है। क्या आप वही खुंदक सोनिया गांधी से निकाल रहे थे जिस तरह की खुंदक आप दिल्ली में निकाल रहे थे? यह मेरे शब्द नहीं है, यह दिल्ली हाईकोर्ट का आदेश है। और अब आप इस देश की जनता को मूर्ख बना रहे हैं यह कहकर कि मेरे पास पैसे नहीं है कोरोना से मारे गए लोगों के परिजनों को मुआवजा देने के लिए, क्योंकि मेरे जेब में पैसे नहीं है। अब दोस्तों, ये एक बहुत बड़ा मुद्दा बन गया है। कांग्रेस के नेता rahul gandhi ने इस पर बयान दिया है। आप वो बयान आपकी स्क्रीन पर। जीवन की कीमत लगाना असंभव है, सरकारी मुआवजा सिर्फ एक छोटी सी सहायता होती है, लेकिन मोदी सरकार यह भी करने को तैयार नहीं है। covid महामारी में पहले इलाज की कमी, फिर झूठे आंकड़े, ऊपर से सरकार की क्रूरता। कई मुद्दे पर rahul gandhi उन्हें हमला कर रहे हैं। झूठे आंकड़े, इलाज की कमी, सरकार की क्रूरता। और जाहिर सी बात है, सरकार की क्रूरता की जब वो बात कर रहे हैं तो केंद्र सरकार के उस हलफनामे की बात कर रहे हैं जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किया कि भाई हम पैसे नहीं दे सकते। एक सवाल मेरा rahul gandhi से भी। राहुल जी, आप मुद्दा उठा रहे हैं और मुझे याद है कुछ दिनों पहले कार्टून भी आया था, क्योंकि rahul gandhi जिस चीज की चेतावनी देते हैं सरकार को, पहले तो सरकार उसे मना कर देती है और बाद में सरकार उसे मान लेती है। तो एक कार्टून आया था कि rahul gandhi एक ज्योतिषी बने हुए हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनके पास गए हैं कि भैया मुझे बता दो क्या होने वाला है। हाथ दिखा रहे हैं प्रधानमंत्री rahul gandhi को। मजाक तो एक तरफ हुआ राहुल जी, मेरा आपसे एक सवाल है।
ये जो तमाम आप मुद्दे उठा रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है आपको जमीन पे उतरना चाहिए, आपको उतरना चाहिए, आपको इस बात का प्रमाण देना चाहिए कि इस देश का विपक्ष जिंदा है। आप लोग पेट्रोल को लेकर आप लोग एक दिन उतरे, उसके बाद आप गायब हो गए। आपको उतरना पड़ेगा, आपको रोज उतरना पड़ेगा, आपको खुद उतरना पड़ेगा। इस देश का विपक्ष कमजोर है, आपको इस बात के प्रमाण देने होंगे कि आप देश की जनता के मुद्दों को उठाने का सामर्थ्य रखते हैं। केंद्र सरकार के पास अगर सामर्थ्य नहीं है चार लाख रुपए का मुआवजा देने के पास, तो आपके पास सामर्थ्य होना चाहिए देश के मुद्दे उठाने के लिए, क्योंकि जैसा कि आपने कहा ना, झूठे आंकड़ों के जरिए असल तस्वीर को छिपाया जा रहा है। और जो अब खबर मैं आपको बताने वाला हूं आर्टिकल 14 की, वो होश उड़ा देने वाली है दोस्तों। आपके स्क्रीन पर यह खबर, आर्टिकल 14 वेबसाइट ने सूचना के अधिकार के अंतर्गत याचिका दायर की और उस याचिका से यह पता चला है कि पहली जो लहर थी कोरोना की, उसमें जितने लोग मारे गए थे, असल में उससे कई गुना ज्यादा लोग मारे गए थे और उन्होंने पूरी पड़ताल के साथ पेश किया है। आपकी स्क्रीन पर आर्टिकल 14 का यह आर्टिकल, और यह आर्टिकल क्या कहता है, death count in 24 UP districts 43 times more than official COVID-19 toll. उन्होंने 24 जिलों की पड़ताल की उत्तर प्रदेश की और पता चला कि जो मृतकों की तादाद थी वो 43 गुना 40 गुना ज्यादा थी। और उन्होंने कैसे किया मैं आपको बताता हूं। आपको दो तारीखों पर गौर करना पड़ेगा जो आपकी स्क्रीन पर आ रही है। पहला, पहली तारीख 1 जुलाई 2019 से लेकर 31 मार्च 2020 तक। इसके बीच में जब आर्टिकल 14 ने पड़ताल की दोस्तों, यह वो मौका था जब देश में कोरोना नहीं था, ठीक है। 1 जुलाई 2019 से लेकर 31 मार्च 2020 के बीच में 24 जिलों में कितनी मौतें हुई आपकी स्क्रीन पर, एक लाख अठहत्तर हजार मौतें, यानी कि one lakh seventy eight thousand deaths. अब आते हैं हम कब, कोरोना की दूसरी लहर के समय, यानी कि 1 जुलाई 2020 से लेकर 31 मार्च 2021। यह वो दौर है दोस्तों जब कोरोना की पहली लहर आ चुकी थी और दूसरी लहर आने वाली थी। आप जानते हैं इस दौरान उत्तर प्रदेश के 24 जिलों में कितनी मौतें हुई? तीन लाख पचहत्तर हजार, यानी कि 2 लाख ज्यादा मौतें हुई। एक साल में ऐसा क्या हुआ दोस्तों कि 2 लाख अतिरिक्त मौतें हुई?
और ये आंकड़े कोरोना में नहीं आए, इन मौतों को सामान्य मौतों का हवाला दे दिया गया। अब मैं आपको बताता हूं, आर्टिकल 14 ने जो पड़ताल की है, उन्होंने इस ग्राफिक के जरिए बताया है कि प्रशासन ने कितनी मौतें आधिकारिक बताई और कितनी मौतें दरअसल हुई। आप देखिए, बाईं तरफ आप देख सकते हैं बलिया में 107 मौतें कोरोना से हुई, उन्नाव में 90, कानपुर देहात में 38, अमेठी में 39, लखनऊ में 1211, बरेली में 166, आगरा में 178। मगर असल में इस दौरान कितनी मौतें हुई, कितनी अतिरिक्त मौतें हुई आपके स्क्रीन पर। बलिया में 7332, उन्नाव में 10,481, कानपुर देहात में 4040, अमेठी में 13,041, लखनऊ में 30,222, बरेली में 12,069 मौतें, आगरा में 9,979। बात यहां नहीं रुकती। अब पड़ताल के तौर पर वो कहां जाते हैं, गाजीपुर जिला। गाजीपुर जिला में उन्होंने बताया है, ये जो ग्राफिक आपके स्क्रीन पर है, गाजीपुर में उन्होंने बताया कि भाई 1 जुलाई 2019 से लेकर 31 मार्च 2020 जब कोरोना नहीं था उस वक्त कितनी मौतें हुई, और जब कोरोना काल आया यानी कि कब, मार्च 2020 से लेकर मार्च 2021, उस दौरान कितनी मौतें हुई। ये देखिए, जुलाई में आपके सामने 140 मौतें उस वक्त जब कोरोना नहीं था, मगर कोरोना जैसे ही आता है 930 मौतें। अगस्त में देखिए 146 मौतें जब कोरोना नहीं था, अब देखिए अगस्त में 1710 मौतें। 117 मौतें सितंबर में जब कोरोना नहीं था, और जब कोरोना आ गया 2834 मौतें। मैं अभी आपको सिर्फ जुलाई, अगस्त और सितंबर और अक्टूबर का आंकड़ा दिखा रहा हूं। यह है कोरोना की पहली लहर। अब दूसरी लहर में आप जानते हैं हालात और भी ज्यादा गंभीर हैं। क्या आप कल्पना कर सकते हैं दोस्तों इस दौरान कितनी मौतें छुपाई गई हैं? यह वो दौर है जब हमने देखा किस तरह से, ये तस्वीरें देखिए, किस तरह से नदियों में बहाया जा रहा था शवों को, किस तरह से नदी के तट पर शवों को दफन कर दिया गया था, किस तरह से कुत्ते लाशों को नोच रहे थे। और यह हमने कोरोना की पहली लहर में नहीं देखा। क्या आप कल्पना कर सकते हैं दोस्तों, कोरोना की जब दूसरी लहर आई थी अप्रैल 2021 से कितने लोग मारे गए होंगे? आप और हम सोच भी नहीं सकते हैं। और ये तमाम आंकड़ों को छुपा दिया गया है। किसकी सरकार है बताइए उत्तर प्रदेश में? और फिर यह सरकार सुप्रीम कोर्ट में क्या कहती है कि मेरे पास जो रिश्तेदार हैं उन्हें देने के लिए चार लाख रुपए नहीं है, इनसे आप प्रचार करवा लो, जितना भी करना करवाना है ये अच्छे से कर लेंगे ये लोग।
प्रधानमंत्री, आज योग दिवस के मौके पर आप देश के सामने आए, आपने योग के फायदे गिनवाए और यकीनन मैं उन लोगों में से हूँ जो योग के फायदों को मानता हूँ। यह बात अलग है कि मैं खुद नहीं करता हूँ या नहीं कर पाता हूँ, वो एक अलग बात है, मगर मैं चाहूँगा कि मैं भी शुरू करूँ, क्योंकि मेरी माँ भी मुझे रोज डांटती है कि बेटा योग कर ले, ध्यान कर ले। मगर मैं कुछ और कह रहा हूँ, योग से मुझे कुछ और याद आ रहा है। योग से एक जमाने में इस शख्स को कहा जाता था योग गुरु, बिजनेसमैन रामदेव। रामदेव ने लगातार मेरे डॉक्टर्स की तौहीन की, वैक्सीनेशन को लेकर भ्रामक बयान दिए। यह बात अलग है जब केंद्र सरकार में खुद प्रधानमंत्री सामने आए और उन्होंने कहा कि कुछ लोग वैक्सीन को लेकर भ्रामक बयान दे रहे हैं, तब आपने यू टर्न ले लिया। मगर मैं कुछ और कहना चाहता हूँ। रामदेव ने जो संदेश अपने लाखों समर्थकों को दिया, प्रधानमंत्री, क्या आपने रामदेव पर कोई सख्त कार्रवाई की? बताइए ना। कितने ही लोगों ने रामदेव के बहकावे में आके वैक्सीनेशन नहीं ली होगी, कितने ही लोगों ने कोरोनिल को दवा समझकर उसी के सहारे अपना इलाज करवाया होगा और कितने ही लोग इसकी वजह से मर गए होंगे, क्योंकि कोरोनिल कोरोना की दवाई नहीं है, नहीं है, नहीं है। यह शर्मा जी नहीं कह रहे हैं, यह खुद विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कहा है। मगर ऐसा आदमी जो देश की जनता के सामने भ्रामक जानकारी फैला रहा था, झूठ बोल रहा था, गलत तस्वीर पेश कर रहा था, प्रधानमंत्री आपने क्या एक्शन लिया इन पर बताइए? या आप रामदेव पर सिर्फ इसलिए एक्शन नहीं लेंगे क्योंकि आपके प्रचार को फैलाने में सहायक साबित होते हैं रामदेव? काला धन, इन सब की तो मैं बात ही नहीं कर रहा हूँ। स्विस बैंक्स के अंदर अचानक पिछले तेरह सालों में सबसे ज्यादा बीस हजार सात सौ करोड़ रुपए जमा हो जाते हैं भारतीयों के। अब ये ब्लैक मनी है या नहीं है ये कोई नहीं जानता है, मगर इससे पता चलता है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में हमारे धन्ना सेठों का कितना विश्वास रह गया है। और यह उस सरकार के कार्यकाल में हुआ है जो अच्छे दिन लाने की बात कर रही थी। अच्छे दिन तो नहीं आ रहे हैं, पैसे बाहर जा रहे हैं स्विस बैंक्स में। तो मैं आपसे क्या कह रहा हूँ, देश की जनता को आप कब तक मूर्ख बनाएँगे? आज भी, आज भी उत्तर प्रदेश के चुनावों की तैयारी कर रही है। बीएल संतोष, ये शख्स जो है वो लखनऊ में है, मंत्रणाएँ करने वाले हैं। और कोरोना की तीसरी लहर को लेकर अभी चेतावनी लगातार दी जा रही है। रणदीप गुलेरिया एम्स के प्रमुख कह रहे हैं कि अगले छह से आठ हफ्तों में, यानी कि अगस्त सितंबर में दूस-, तीसरी लहर आ सकती है कोरोना की। और इस बात की भी चिंता जता रही है कि हो सकते हैं, हो सकता है कि जो दूसरी लहर आई थी उससे भी ज्यादा गंभीर हो।
दूसरी लहर से भी ज्यादा गंभीर, इसके मतलब समझते हैं आप? दूसरी लहर जब आई थी तो कितने लोगों की मौतें हुई थी, कितने लोगों को ऑक्सीजन नहीं मिला था, त्राहिमाम मच गया था, प्रलयंकारी तस्वीर थी हर जगह। अब यह कहा जा रहा है कि जो तीसरी लहर आएगी वो इससे भी गंभीर होगी। और यह मैं नहीं कह रहा हूं, यह आपके एम्स के प्रमुख कह रहे हैं। मुंबई में इस बात की आशंका है कि अगले दो या तीन हफ्तों में आ सकता है। देश की जनता इसके लिए तैयार है? सरकार इसके लिए तैयार है? या आपकी तैयारी सिर्फ उत्तर प्रदेश के चुनावों को लेकर है? बताइए ना, बुरा लग रहा होगा आपको मेरी बात, मैं जानता हूं बुरी लग रही है और मुझे परवाह नहीं है इस बात की। मैं जानता हूं कि अंधभक्तों को मेरी बात बुरी लगती है, मगर कोरोना काल में आपके और हमारे रिश्तेदारों की जब मौतें हुई थी तो कोरोना यह कहकर नहीं आया था कि कौन मोदी भक्त है और कौन मोदी विरोधी। बोलिए, सही कह रहा हूं कि नहीं कह रहा हूं? बहुत दुख की बात है दोस्तों कि मीडिया को जिन मुद्दों को लेकर सरकार को कटघरे में रखना चाहिए, खड़ा करना चाहिए, वो नहीं कर रहा है। हकीकत आपके सामने है, तीसरे लहर की चेतावनी है और ये सरकार जो है सुप्रीम कोर्ट को इस तरह की जानकारी दे रहा है जो सरासर भ्रामक है। क्योंकि जब सरकार कहती है कि हम चार लाख रुपए का मुआवजा नहीं दे सकते हैं इस देश की आम जनता को, तो आपको यह भी मुझे बतलाना पड़ेगा कि आप करोड़ों का विज्ञापन क्यों खर्च रहे हैं अखबारों पर बैनर्स और पोस्टर्स लगाकर, जो एक बार फिर मैं आपको दिखला रहा हूं। जवाब दीजिएगा इस बात को, और अगर जवाब नहीं है तो शर्म कीजिए।